हेलो एवरिवन तो वेलकम है आपका आज की इस और नाइट्स में तो दोस्तों क्या आप लोगों के साथ ऐसा हुआ है कि सोते हुए आपकी आँख खुल गई हो लेकिन आपका जिसम कोई रिस्पोंस ना दे मानो जैसे आपका जिसम पैरलाइज हो गया हो और ऐसा महसूस हो के जैसे किसी ने आपको ना नजर आने वली रस्यों से बान दिया है और आपको बहुती ड्रावने खाब आते हैं और आपकी आवास तक नहीं निकलती और आपको महसूस होता है कि जैसे किसी ने आपको जकर लिया है और फिर आप अपनी उंगली तक अपनी मर्जी से हिला नहीं पाते आपको अपनी चस्ट पर वो वजन महसूस होता है तो दोस्तो ये सिटुएशन आप सभी ने अपनी लाइफ में एक ना एक बार तो एक्सपिरियंस की ही होगे लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा होता क्यूं है तो दोस्तो साइंसी सिटुएशन को स्लीप पैरलेसिस बोलती है क्योंकि साइंस डीमन्स और एंजल्स में यकीन नहीं रखती और हर चीज़ का मिटेरियलैस्टिक एविडेंस ढूनने की कोशिश करती रहती है तो दोस्तो साइंस की जुबान में इसे स्लीप पैरलेसिस बोलते है और ये एक ऐसी अबनॉर्मल कंडिशन है जिसमें आपका दिमाग तो एक्टिव होता है लेकिन वो आपकी बोडी तक कोई सिगनल नहीं भेशता जिस वज़ा से आप अपनी बोडी मूव नहीं कर पाते अब स्लीप पैरलेसिस के पेशन से पूछता अच के वक्त पता लगा कि हैलोसनेशन के दुरान हमें ऐसा महसूस होता है कि जैसे कोई इवल एंटिटी हमारे आसपास है या हमारी चस्ट पे बैठी हुई है अब दोस्तो स्लीप पैरलेसिस के बारे में साइंस भी इतना कुछ नहीं जान पाई है और बस सिर्फ इतना ही अंदाजा लगा पाई है कि ये सब कुछ हमारे दिमाग में नियूरलाजिकल डिस्टरबंस की वज़ा से होता है और स्लीप पैरलेसिस का साइंस के पास भी कोई ठोस सबूत नहीं है और दोस्तो कुछ लोग तो इस सिचुएशन को साया भी बोलते है और जो मैंने अपनी वीडियो के स्टार्ट में जितनी भी बाते आप सब को बताई है उस सबी बाते लोगों के परसनल एक्सपिरियंसिस है और ये स्लीप पैरलेसिस और ये साया होने के पीछे दो डीमन्स है एक का नाम है इंक्यूबस डीमन्स जो के मेल डीमन्स है जो औरतों के साथ जिनसी ज्यादती करता है और औरतों को तंग करता है और दूसरे का नाम सक्क्यूबस डीमन है जो के फीमल डीमन है ये मर्दों के साथ जिनसी जादधी करती है और अगर सक्क्यूबस डीमन का किसी मर्द पर दिल आ जाए तो ये डीमन उस मर्द की शादी तक नहीं होने देती अब दोस्तो स्लीप पेरलेसिस की सिचुएशन तो जान लेवा नहीं होती लेकिन कहा जाता है कि इंक्यूबस और सक्क्यूबस डीमन से बार बार इंटीमेट होने पर एक इनसान की मेंटल हैल्थ पर इफेक्ट पड़ता है और इस प्रोसेस में कई लोगों को अपनी जान से ह आद भी दोने पड़ जाते हैं और मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि एसाया चैप्टर 34 और वर्स 14 में लिखे हुए लव्ज नाए क्रेचर को फुट नॉट्स में इंक्यूबस और सक्क्यूबस डीमन्स ऐसे ही डीमन्स के लिए लिए लिखा गय होगा कि डीमन्स जो हैं वो शेप शिफ्टिंग होते हैं वो कभी आपके सामने मर्द की सूरत में आते हैं कभी औरत की सूरत में आते हैं या कभी किसी जानवर की सूरत में आते हैं क्योंकि डीमन्स अपनी रेल फॉर्म कभी रिवेल नहीं करते इसी वज़ा से डीमन्स शे क्यूबस जैसे डीमन्स के अटैक से बच सकते हैं नमबर वन एक्जॉर्सिजम नमबर टू सेक्रमेंटल कमफेशन नमबर त्री दसाइन अफ क्रोस नमबर फॉर विक्तम को किसी दूसरी जगा पर शिफ्ट कर देना नमबर फॉर अटैकिंग इवल एंटिटी से एक्स कम्यूनिकेशन करना जो के एक्जॉर्सिजम का ही एक हिस्सा है अब दोस्तों ये डीमन्स जादातर उनी लोगों पर अटैक करते हैं जो लोग पोर्नोग्राफी बहुत ही जादा देखते हैं या किसी को लेकर लस्ट करते हैं या अपने दिल में किसी के लिए हमेशा बस लस्ट ही रखते हैं ये डीमन्स ऐसे ही लोगों पर जादातर अटैक करते हैं या कोई विक्टम जो है बहुत ही खुबसूरत होता है या दिखने में अट्रैक्टिव होता है तो तब जाकर ये demons ऐसे लोगों पर attack करते हैं अब दोस्तों मैंने अपनी जिन्दगी में कभी भी sleep paralysis experience नहीं किया है लेकिन मेरे कुछ family members हैं जो sleep paralysis experience कर चुके हैं और मैं आपको यही मशवरा दूँगा कि सोने से पहले आप लाजमी prayer किया करें और अपना mind clean रखें और जब आपका इमान मजबूत होता है तो कोई भी evil entity आप पर attack नहीं कर सकती तो दोस्तों आप अपना बहुत बहुत सारा ख्यार रखिएगा Thank you